तो वेलकम बैक टो माइं यूटुब चैनल और आज की इस वीडियो में हम लोग जो है Google Docs के बारे में जानेगे कि Google Docks को आप कैसे यूज कर सकते हो ठीक है नूट्स बनाने के लिए वीडियो बनाने के लिए ठीक है वो मैं आपको बताने वाली तो सबसे पहले जो है आपको जाना है docks.google.com पर ठीक है यह है url docks.google.com तो आप देख सकते हो कि जैसे ही मैंने docks.google.com मैंने open किया है ठीक है जैसे ही मैंने इसको open किया तो आप यहां पर देख सकते हो कि यह blank start a new document that is black blank document और resume type और later project proposal यह सारे कुछ हमें आ रहे हैं ठीक है जो सबसे पहले जो है अगर आपको resume format बनाना है तो आप इसको open करके आप अपना resume में बना सकते हो इसमें ठीक है your name यह सब कुछ आप जो है अपना update कर सकते हो अपने name से ठीक है तो इसका जो format भी है बहुत अच्छा है ठीक है आप इसको चाहओ तो यूज कर सकते हो experiences company locations तो आप इसी में अपने details को बस यहां पर edit कर दो ठीक है इसको delete करना है और अपना जो है वे details उसे update कर देना ठीक है यह जो है प्रीमेट format है आपके लिए आप जहाओ तो यूज कर सकते हो लेटर में देखते हैं हम लोग किसी को लेटर लिखना ठीक है तो यह है आपके लिए पुरा मतलब करके हैं लिखा हुआ बस आपकू जो है को यहां पर शेंज करणा बाकि सारी फॉर्मेटिंग यह जो है ऑट्मांटिक होजाएगी कोट Тो अको प्रोजेट का प्रॉपोसेल तो आप इसको क्लिक करो और यहां पर इमेज को आप अपना इमेज से रेपलेस कर दो ठीक है तो इस तरीके से आप बस अपडेट कर दोगे सारे डीटेल्स और यह प्रोजेट प्रोपोसल भी करेडियोगा ठीक है now मान लिज़ाए आपको यहाँ पर एक नोट बनाना आपने लिए ठीक है कुछ भी नोट बनाना इसम крас Is है तो आप कैसे बनाओगा सबसे पहले यहाँ पर जो वे इन टाइल्न डॉकुमेंट इसको आप लोग renesem कर लोगे ठीक है इसको delete करके इस file का, इस dog का क्या name होगा वो आप लिख सकते हो, ठीक है, let's say email, email marketing से related मैंने यहाँ पर notes बनाया, ठीक है, email marketing मैंने लिख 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 हो चुगा, ठीक है, अब यहाँ पर जो भी आप notes लिखोगे, वो यहाँ पर लिखना सुरू करोगे, ठीक है, पहले मैं check कर ल marketing से related, ठीक है, let's say कि यह वाला पहले मुझे लिखना है, ठीक है, यह headline मुझे चाहिए, अपने document, इसको मैंने control सीखिया, और यहाँ पर हम लोग यह कर दिया, ठीक है, अब इसको हमें bold में लिखना है, ठीक है, तो यहाँ पर जाना है, यह सारे आपको यहाँ पर दिखाई द दिया, अब यहाँ से आप चाहो तो इसका font चेंज कर सकते हो, यहाँ पर जाके font कुछ बदल सकते हैं, ठीक है, और इसके font size को बढ़ा सकते है, ठीक है, अब चाहो तो आप इसका color भी चेंज कर सकते हो, इस text का, headline text का, यह है हमारा color का option, rate कर दिया, ठीक है, अब आप चाहो तो इसके जो background में हमlightning color डाल सकते हो ठीक है यह color के लिए है Firth ll denying color के लिए ठीक है यह font size के लिए यह font लाइड के लिए hablando करने के लिए इटलिक text करना है तो इटालिक हो जाएगा and bold हो जाएगा and italic हो जाएगं और यह underline करना text को इसको use करना ठीक है अब यहां पर आप देख सकते हैं अपने टेक्स्ट को तो तो आये दिखता है लेट से यह वाला पाराग्राफ मैं अपने डॉक्स में लिख रहे हैं वापस आपको जाना है यहां और फिर पहले मैं इसको कलर चेंज कर लेती हूं बाक्राउंड कलर यह वाला टेक्स्ट मैंने लिख दिया ठीक है अब इसका फॉन्ट पहले मैं चेंज करूंगी क्योंकि य सब्सक्राइब करें लेट से ऊस्वाल्ट कि मैंने यह वाला फॉन्ट डाला है इसके जो साइज है वो 17 है और इसको मैं बोल्ड नहीं रखूंगी इटालिक भी नहीं रखूंगी टेक्स्ट का कलर रखूंगी मैं ब्लैक और फिर इसमें जो है अलाइनमेंट लेफ्ट लेट लाइन रखती हूं यहां पर आपको लाइन इन स्पेसिंग ऑप्शन हो आ रहा है ठीक है लेट से 1.5 मैं देती हूं लाइन के जो बीच में स्पेस है वो थोड़े इंक्रीम हो गया ठीक है और स्पेस्ट पराग्राफ वो भी कर सकते है ठीक है आ हाखे अधिस कषिश्थ आ इस सब कुछ हमने कर लिया अब यहां पिए आप चाहो सब लिस्ट बना सकते है؟ The Bulleted List Our Purvenant इस तरह के से आप चाहो तो इसकर लिस्ट में भी आप इसको लिख सकते हूं ठीक है अब यहां से भी आप चूज कर सकते हैं कुछ अगर आपको लिखना है और टेक्स लिस्ट वाइज में तो आप यह फॉर्मेट चूज कर सकते हैं इंडेंटेशन को जो इसमें और इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं यहां से जाके आप जो है हिंदी में टेक्स लिख पाऊगे ह कि हिंदी में ठीक है या पर्टे कले चुछ कर लेना आप Alright각 अंधि मेश करना ठीक है इन सर्ट Пर पर जाना इंसर्ट करना है और यहां पर जा के आप एक इमेज़ चूस कर लेनी कहीं एक है इमेज़ पर जाओगे अब तो अफ्लोट from computer or search from the web यह सब कुछ कर सकते हो ड्राइब से अप्लोड कर सकते हो फोटोज यह सब कुछ आप कर सकते हो अप्लोड फ्रम computer से करना है जैसे कि लेट से मैं यह वाला इमेज इसमें डाल रही हूं ठीक है तो यहां पर जो हमारी जो यह डॉक है इसमें मैंने एक हेडल लिखा है परअग्राफ लिकरह विकी मेज भी डाल लिया ठीक है इस में एकचार्ट को भी आप आड कर सकते हो इमें अ यह मोजिस जैसे कि मैंने डाला ठीक है ड्रॉप डाउन अल सकते हो ठीक है इस यहां पर टेंब्लिट का नाम होना चाहिए और फिर उप्शन्स होगा ठीक है लिंक डाल सकते हो ठीक है जैसे कि एक पटिकलर टेक्स्ट इस पर आपको लिंक चाहिए , तो आपको अप मेस्विक्ख से जाना है लिंक पर क्लिक करना है और यहां पे कुछ लिंक आप डाल सकते हो तो अब देख सकते हो कि यह जो है एक लिंक बन रगाए ऐस पाइश्ट पर कोई क्लिक करेंगा तो वह ऐडरेस में रिर्टा हो जाएगा ठीक है इसको बस सेलेक्ट करना है और फिर टेक्स्ट को सेलेक्ट करके लिंक पे क्लिक कर देना है यहाँ पर जाना है और फिर इंसर्ट लिंक दर्सट और लिंक अड्रस ठीक है टूल्स पर जाके अप स्पेलिंग एंड ग्रैमर स्पेलिंग सेजेशन्स कर सकते हो ठीक है टूल्स में जाके आप जो है वर्ड काउंट को भी अन कर सकते हो ठीक है आप देख सकते हैं रिव्यू सचेस्टेड इडिट्स यह सब कुछ कर सकते हो ठीक है वाइस टैपिंग भी कर सकते हो ठीक है तो आप चित करो और इस तरीके से आप जो है तो एक ब्यूटिफुल जो है कि भी बीक नोट्स भी नेटी कर सकते हूं ठीक है निसको डाउनलोड कर सकते डीटी अवान कर सकते हैं रहत स define a text dessus दॉटमेंटे से और ट्रैंसे अपनी नोट्स बनाने के लिए या फिर किसी को कुछ सेंट करना है डॉक्स और नोट्स तो आप वह भी कर चकते हूं ठीक है बताइए मुझे आप यह कैसा लगा ठीक है अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हिट अलाइक बटन और सब्सक्राइब तो मा यूट्यूब चैनल थैंक यू सो मच